पिछले दो साल से आप तथा खतित शराब घोटाले की कहानिया सुन रहे हैं। दो साल से जहां चल रही हैं, लाखों पन्नों के कागजात कोर्ट में दर्ज किये गए हैं। पचास हजार पन्नों के डॉक्यूमेंट्स कोर्ट में सब्मिट हुए हैं, 554 गवाओं की गवाई ली गई हैं। लेकिन इस सब के बाबजूत अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ इनके पास कोई सबूत नहीं हैं। कुछ लोगों को लॉली पॉप देके गलत बयान दर्ज करवाया गया है। कुछ गवाओं को इतना मारा गया, पीटा गया कि उनके कान से खून निकलने लगा, उनकी गवाई दर्ज करवाई गई है। एक गवा को बोला कि अगर तुम अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ गवाई नहीं दोगे तो हम देखेंगे तुमारी बेटी स्कूल कैसे जाएगी। इस तरह की ब्लाक मेलिंग करने की कोशिश की गई। एक गवा की पत्नी ने सुसाइट करने की कोशिश करी और उन पे इन सब लोगों पे या तो दबाव डाला गया या लॉलीपॉप दी गई उसके बाद गवाई ली गई। महीं दूसरी ओर देखिया आप जिस किसी ने ये बोला कि अरविंद केजिवाल जी बेकसूर हैं वो सारे डॉकुमेंट्स को अन्रिलाइट डॉकुमेंट में डाल दिया गया, कोड के सामने वो डॉकुमेंट रखे नहीं गये। दो साल से इस तरह का यही मनोहर कहानिया चल रही हैं और पूरी कोशिश है कि किसी भी तरह से अरविंद केजिवाल जेल से बाहर न निकल पाएं। क्योंकि पूरे देश में अगर भारतिय जनता पार्टी को किसी एक इंसान से डर लगता है तो वो अर्विंद केजडिवाल से लगता है। उनको पता है कि आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजडिवाल जी को वो हरा नहीं सकते। इसलिए कोई न कोई शडियंद करके उनको जेल के पीछे रखना चाहते हैं।